हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ कि मैंने कैसे fountain बनाया हुआ है। मैंने इसका शॉर्ट वीडियो मैंने आप लोगों को डाला हुआ था, अपलोड किया था, जिसमें अपकमिंग का था और मेरा fountain रेडी हो चुका है। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी मैंने किस तरीके से जो है चीज़ों को रीयूज़ किया है। एक cement और टब और बहुत सारे जो मेरे पास डब्बे पड़े हुए थे उनको किस तरीके से मैंने यूज़ करके एक fountain अच्छा सा तैयार किया हुआ है। और आप लोग भी इस तरीके से जो है fountain तैयार कर सकते हो। तो आप चलिए मैं दिखाती हूँ किस तरीके से मैंने बनाया हुआ है, क्या-क्या चीज़ें यूज़ की हैं। ये देखिए मेरे पास एक ये पुराना डब्बा पड़ा हुआ था जो हम लोग बाथरूम में यूज़ करते हैं, आ, प्लास्टिक का डब्बा है। और ये मेरे पास कुछ प्रोडक्ट वाला डब्बा था, उसको मैंने लिया हुआ है। मेरे पास टब है, इसको मैं, ये पुराना हो चुका है टब, तो इसको मैं पेंट कर लूँगी। पेंट करने से आ, इसका थोड़ा सा लुक चेंज हो जाएगा, अच्छा लगने लगेगा। तो इसमें मैंने इसको रेड कलर से पेंट किया हुआ है और इसमें मैंने एशियन पेंट लगाया हुआ है। और ये देखिए पूरा मैंने पेंट करके इसको ड्राई कर लिया है और इसको छाया में ही सुखाना है। देखिए एशियन पेंट अल्टीमा मैंने यूज़ किया है। इस तरीके से आप भी जो है कोई भी चीज़ है आपके घर में, टब है या कोई बकेट है, उसको भी यूज़ कर सकते हो और छोटा सा fountain तैयार कर सकते हो। इसके लिए मैंने ये पिलर बनाने के लिए दो डब्बे लिए हैं। एक दफ्ती है मेरे पास में जो कि केक का डब्बा था, उसका ऊपर का जो पोर्शन होता है उसको मैंने फोल्ड किया और मैंने ग्लू से चिपका लिया। उसके बाद मैंने इस हाँ, जो दफ्ती का टुकड़ा है इसको और इन दोनों डब्बों को पहले मैंने ये देखिए मैंने, मुझे कितनी हाइट चाहिए मैं ये देख रही हूँ। उसके बाद मैंने इस डब्बे को जो है चिपका दिया है दफ्ती से और जो दफ्ती चिपकाने के बाद में जो दूसरा डब्बा था उसको भी मैंने फिक्स कर दिया है ग्लू लगा के। और इसके ऊपर से फिर मैं cement का घोल तैयार करूँगी और पूरे को cement से कवर कर दूँगी, जिससे कि ये मेरा एक पिलर तैयार हो जाएगा जिसके ऊपर मैं कटोरियाँ या कुछ मतलब रखूँगी जो कि fountain का काम करेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक मेरे पास में प्लास्टिक का बाउल था, उसमें मैंने cement का घोल डाला हुआ है। पहले पॉलीथीन लगा लिया जिससे कि उसमें चिपके ना, और इस तरीके से मैं इसका बेस बना रही हूँ जिसपे कि ये पिलर जो मैंने बनाए हैं उनको मैं सेट करूँगी। ये मैंने एक दूसरा जो है पिलर तैयार करने के लिए मेरे पास पानी का बॉटल था, उसको मैंने फिक्स किया है, उसके ऊपर से cement लगाई है। और ये पहले वाला है जो मैंने बताया था, दो डब्बे मैंने एक ही में जोड़े हुए हैं। ये थोड़ा थोड़ा सा ड्राई हो रहा है और इसको मैंने बहुत रफली लगाया है। आ, अब ये देखिए दूसरा वाला है मेरे पास में जो बॉटल वाला था, बॉटल सूख बॉटल सूख के उसमें जो है चिपक गई है, उसके ऊपर से मैं cement लगा रही हूँ। ये देखिए जो बेस था मेरा ये नीचे इसमें बॉटल फिक्स हो गया था। उसके बाद से मैंने इसमें घोल बना के थोड़ा सा मोटा लेयर थिकनेस है इसमें cement में, और ये थिक लेयर मैं ऊपर से डाल रही हूँ जिससे कि ये नीचे बहता हुआ है, जिससे कि थोड़ा सा मतलब रॉक वाला वो रहे। आ, ये जैसे कि वुड होती है, वुड में बहुत खुरदरा सा उसकी जो स्किन होती है आ, वो ऐसी होती है। तो उस तरीके से बनाने के लिए मैं बहुत हल्का हल्का सा बस ऐसे डाल रही हूँ, उसको बहुत फिनिशिंग नहीं दे रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा फिनिशिंग दे देंगे वो चिकना सा हो जाए तो उतना अच्छा आएगा नहीं कलर करने के बाद में।
और ऐसे जो वुड होते हैं उसमें जो है जैसे आ, मतलब ये cement होती है इस तरीके से खुरदरी से लगाएँगे उसमें जब कलर करेंगे तो उसमें वुडन सा लुक आएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने स्पून की मदद से मैंने लगाया हुआ है क्योंकि मेरे पास जो मिस्त्री जो टूल्स रखते हैं वो नहीं है तो मैं स्पून से लगा रही हूँ। आप इस तरीके से तैयार कर सकते हो। ये देखिए मैंने दूसरा जो पिलर है वो रेडी हो चुका है इसमें मैंने चारों तरफ़ से लगा दिया है बहुत अच्छे से। और बाद में मैं बहुत हल्का सा इसका कोडिंग कर देती हूँ, बहुत पतली पतली सी जिससे कि ये फटे ना cement का, क्योंकि इसमें मोरिंग मिलाते हैं तो थोड़ी मजबूती ज़्यादा ज़्यादा आ जाती है और फटता नहीं है। बट मैंने जब cement का किया है तो इसमें थोड़ा सा चटक रहा था तो इसका पतला पतला घोल करके दो तीन बार लगाना होता है दिन में और इसको छाया में ही इसको लगाएँ। धूप में लगाएँगे तो वो चटक जाएगा। तो इसको इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया है। ये देखिए मैं कोडिंग कर रही हूँ इसमें। थोड़ा थोड़ा सा बहुत हल्का सा डैप डैप करके, बहुत फिनिशिंग नहीं देनी है। बहुत मोटी लेयर लगा देंगे तो वो चिकना सा हो जाएगा, वो अच्छा भी नहीं लगेगा। ये देखिए, ये मेरा एक तैयार हो गया है। हम्म, और ये दूसरा भी है। अब इसके ऊपर से मैं दोनों को फिक्स कर दूँगी। ये एक लकड़ी लगा दी थी, इसमें जो स्टेम पड़ी हुई थी उसको भी मैंने यूज़ कर लिया है। अब ये देखिए मेरे पास अंडे की ट्रे थी, उसको मैंने क्या किया, भिगो दिया है। भिगोने के बाद इसकी लुगदी तैयार कर ली है। एक तरीके से मतलब पेस्ट थिक वो जो है हो जाता है। इसको cement में डाल के जब बनाएँगे तो बहुत मजबूती आ जाएगी। और इससे क्या होगा कि जैसे हमें पत्थर जैसा कुछ मतलब वो बनाना होगा, थोड़ा सा खुरदरा सा, तो वो बहुत अच्छे से बन जाता है। और इसको जो मेरे पास में बाउल हैं या और भी जो डब्बे वब्बे हैं उनमें मैं बहुत अच्छे से इसको पेस्ट करूँगी। इस तरीके से मैंने देखिए cement का घोल बनाया है और इसको मैं लुगदी को उसमें मिक्स करूँगी अच्छे से, गूँथ लूँगी इसको। पहले हल्के से चम्मच से मिक्स करूँगी, फिर उसके बाद मैं गूँथ लूँगी। और इसको फिर मैं एक डब्बा है मेरे पास जो केक का है, इसमें मैं पूरा फैला दूँगी क्योंकि मुझे इसमें एक दूसरा बेस बनाना है, चौकोर बनाऊँगी, जिसके ऊपर जो पहले बेस बनाया था उसको रख के फिक्स करूँगी। इस तरीके से देखिए मैंने फैला लिया है। और ये दूसरा मेरे पास एक डब्बा रखा हुआ है प्लास्टिक का, जिसको मैंने काट लिया था, जो फाउंटेन में यूज़ करूँगी, फाउंटेन में लगाने के लिए। तो ये देखिए मैं इस तरीके से इसको गूँथ लूँगी अच्छे से और गूँथने के बाद में उस डब्बे पे मैं चिपकाऊँगी। देखिए ये मेरे पास में एक डब्बा है जो कि प्लास्टिक का जो हम लोग यूज़ करते हैं नहाने नहाने के लिए, जो हम लोग लेते हैं बाथरूम में यूज़ करते हैं। ये देखिए इसमें मैंने होल कर लिया है और इसके ऊपर भी मैं इस पेस्ट को चिपकाऊंगी जो cement और अंडे की ट्रे वाला है। वो देखिए मेरा डब्बा सूख रहा है और दूसरी तरफ ये मेरे पिलर्स तैयार हो गए हैं, ये दोनों तैयार हो गए हैं। और ये मेरे पास कुछ कटोरियाँ पड़ी हुई थी जो कि मेरी डिनर सेट की हैं, जो ख़राब हो रही थी, तो उनको मैंने यूज़ किया है। ये देखिए एक मैं लगा चुकी हूँ, दूसरी मेरी सूख रही है। और मैं इस तरीके से मैंने तीन चार तैयार किए हैं और मैं इसमें सिर्फ इस फाउंटेन में दो ही यूज़ करूँगी कटोरी, बाकी जो डब्बे हैं प्लास्टिक के उनको मैं लगाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से मैंने लगा दिया है और ये ड्राई हो रहा है।
इसको धूप में नहीं सुखाना है, छाया में ही मैंने छाया में रख रखा है। जैसे जैसे धूप आती जाती है मैं इसको खिसकाती जाती हूँ छाया की तरफ। ये देखिए कैसे मैंने कटोरियों में लगाई है, ये मैं दिखाती हूँ इस कटोरी में लगा के कि ये मेरे पास ये जो बाउल है छोटा सा, हाँ, इसको मैंने किस तरीके से तैयार किया हुआ है और बहुत मजबूत है ये। इसमें जब ये पेस्ट हम लोग लगा देते हैं तो ये बहुत अच्छा लुक देता है और मजबूती भी बहुत आ जाती है। ये फटेगा नहीं, इसमें जैसे चटकने का वो होता है तो वो नहीं होगा। ये देखिए मैं किस तरीके से इसकी जो है लेयरिंग करूँगी। ऐसे थोड़ा थोड़ा सा पेस्ट लेके और बहुत डैब डैब करके इसको दबा के मैं कटोरी पे साइड साइड पे लगाऊंगी। इस तरीके से चारों तरफ से जो है आपको बाउल को ढक लेना है इसी से और फिर इसको ड्राई कर लेना है। और उसके बाद थोड़ा सा cement घोल के इसके ऊपर से बहुत हल्का हल्का सा, जैसे हल्का सा ड्राई हो जाएगा उसके बाद cement का घोल ब्रश की मदद से जो है आप हल्का हल्का सा डैब डैब करके इसकी दो तीन बार कोडिंग करनी। जैसे सूख जाता है फिर हल्की सी कोडिंग करनी है और बहुत पतला घोल रखना है। cement की मात्रा कम रहेगी, पानी थोड़ा ज़्यादा रहेगा। और ये देखिए इस तरीके से मैं इसको तैयार कर लूँगी। ये देखिए मेरा ये तैयार हो चुका है। अब मैं इसको मैं फिक्स करूँगी जो चौकोर वाला बेस बनाया था और मैंने टब में इसको रख लिया है जिससे कि इसका पता चले कि साइज़ कितना क्या रहेगा और किस तरीके से वो आ, मेरे टब में सेट होगा। तो इसलिए मैंने टब में ही लगाना शुरू कर दिया है और टब में जो cement लग जाएगा उसको मैं बाद में साफ़ कर दूंगी। ये देखिए ये मैं इस तरीके से जो है मैंने पहले थोड़ा सा cement लगाया था, उसके ऊपर इसको रखा है जो बेस है गोल वाला, और उसके बाद मैंने cement का थोड़ा सा थिक लेयर बनाया है और उसको इस तरीके से रख के थोड़ा सा दबाना शुरू कर दिया। इस तरीके से चारों तरफ इसके लगा देंगे, तीन तरफ से ये खुला हुआ है, जिस जितनी साइड से खुला हुआ है उस साइड से तो लगाएंगे लगाएंगे और बाद में उसको थोड़ा सा ब्रश मार देंगे हल्का सा पतला सा घोल बना के। ये देखिए मेरे पास एक और डब्बा पड़ा था सोन पापड़ी का, जो मिठाई का डब्बा होता है प्लास्टिक वाला, उसको भी मैं पेंट कर रही हूँ, इसको भी मैं यूज़ करूँगी। इसको मैं बेस में लास्ट में लगाऊंगी जिससे कि ये पानी जो है डायरेक्ट टब में ना गिर के इसमें गिरे और उसके बाद फिर टब में जाए। तो ये मैं आ, थोड़ा सा मैं फाइव स्टेप का बना रही हूँ, थोड़ा सा बड़ा फाउंटेन रहेगा। आप दो तीन स्टेप जितना चाहिए आपको उतना बना सकते हो। और ये देखिए मेरा ये तैयार हो गया है, मेरा सूख गया है ये फाउंटेन का पूरा बेस जितना है। और इसके ऊपर मैं जो मग बनाई थी, मग में जो मैंने लगाया था उसको मैं फिक्स कर दूंगी। फिक्स करने के बाद इसमें फिर फिनिशिंग दूंगी, थोड़ा सा कोडिंग करूंगी। ये देखिए जहाँ से टूट रहा है इसको मैं सही करूंगी, थोड़ा सा घोल लगा के आ, वो चिपक जाएगा, फिक्स हो जाएगा एक जगह पे। और बाकी जो ये डब्बे हैं मैंने फिक्स कर दिए हैं, जो दफ्ती थी उसी के ऊपर मैंने रख दिया, कटोरी को भी मैंने दफ्ती के ऊपर ही रखा है। ये देखिए, और एक के बाद एक जो धार जैसे निकालनी है मुझे पानी की, आ, उस आ, उसमें आ, मतलब मैंने डायरेक्शन में आ, उनको मोड़ के लगा दिया है कटोरियों को। ये देखिए ये बाउल ऐसे डब्बे की तरफ जा रहा है और फिर ये नीचे की तरफ आएगा। अभी नीचे मैं दूसरा वाला फिक्स करूंगी इसी में।
और ये प्लास्टिक का थोड़ा सा मेरे पास टुकड़ा था, उसको लगा के मैंने इसका थोड़ा सा जो है स्लोप बनाया है, जिससे कि पानी नीचे की तरफ़ धारा है। और ये थोड़ा सा ड्राई हो गया था तो फिर से मैं कोडिंग कर रही हूँ। और कोडिंग जब भी करें आप शाम के टाइम में करें, क्योंकि जब शाम के टाइम में आप कोडिंग करते हैं तो उसके चटकने के चांसेस कम रहते हैं और cement बहुत मज़बूत हो जाती है। जैसे हम लोग घरों में जैसे तराई करते हैं, जब घर बनता है तो खूब तराई की जाती है, जिससे कि घर मजबूती उसमें आए। और इसमें इसी तरीके से इसमें भी है कि आप जितना इसकी तराई करेंगे उतनी मजबूती आएगी। cement का घोल लगाने के बाद थोड़ी देर छोड़ दीजिए, उसके बाद फिर जैसे ड्राई हो जाता है तब इसकी तराई करिए। पानी डालते रहिए, पानी के छींटे डालिए, इसको सूखने नहीं देना है, बहुत हल्का हल्का सा छींटे मारते रहना। अगर छींटे नहीं मारने हैं तो आप ज़्यादा कपड़ा गीला करके या कोई टॉवल है या आपका बेडशीट है उसको गीला करके इसको पूरा ढक दीजिए और उसके बाद इसको पड़ा रहने दीजिए। फिर सुबह जो है इसकी हल्की सी लेयरिंग कर दीजिए cement के उससे, फिर छाया में सुखा दीजिए। इसको करने में मुझे चार पाँच दिन लग गया। और अभी देखिए मैं फिर कर रही हूँ इसकी कोडिंग, जिससे कि जितना भी जो बचा हुआ था cement उसको मैं घोल के थोड़ा सा इसमें डालूँगी, जैसे कि फिनिशिंग आ जाएगी और ज़्यादा मत मुझे चिकना नहीं करना। ये देखिए जो मैंने प्लास्टिक का बनाया था, जो सोन पापड़ी वाला डब्बा है उसको भी मैंने नीचे फिक्स कर दिया है। डायरेक्ट इसमें पानी आएगा, इसके बाद फिर फाउंटेन जो उसमें टब में पानी जाएगा। ये देखिए इसको मैंने चारों तरफ से cement लगा के और जो ट्रे का था, एग ट्रे का, उसको मिक्स करके लुगदी को और cement में तब मैंने लगाया हुआ है। ये देखिए खुरदरा सा वो होता है तो इस पेंट करने पे बहुत सुंदर लुक आएगा इसका। मैं ये देखिए मैंने ऐसे किया हुआ है, सब पे ऐसे किया हुआ है। डायरेक्ट सिर्फ cement नहीं लगाई है, दोनों चीज़ें मिक्स करके लगाई हैं और सिर्फ कोडिंग मैं उससे करती हूँ। अब देखिए अब ये सूख गया है कई दिन के बाद में, तो मैं कलर तैयार कर रही हूँ। कलर मेरे पास वुडन कलर नहीं था तो मैंने बनाया हुआ है रेड और ग्रीन कलर का, जो मेरे पास अवेलेबल थे उसी कलर को मैंने मिक्स करके बना लिया है। रेड कलर और ये ग्रीन कलर मेरे पास रहता है जो मैं गमलों में पेंट वेंट करती रहती हूँ, तो मेरे पास में ये था तो मैंने सोचा चलो कुछ तो वुडन कलर आएगा, तो उसकी वजह से मैंने इसको मिक्स किया। और इस तरीके से देखिए मैंने आ, कलर करना स्टार्ट कर दिया। और कलर देखिए ये जो खुरदरापन है ना उसकी वजह से बहुत सुंदर आ रहा है। जो भी उभरा उभरा सा होता है उसकी वजह से कहीं पे कलर ज़्यादा लग रहा है, कहीं नहीं लग रहा है, तो उसकी वजह से बहुत सुंदर लुक आता है। आप लोग भी इस तरीके से कर सकते हो। और अच्छा लगा ये वीडियो तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे ही अप्रिशिएट करते रहिए। मैं अच्छी अच्छी चीज़ें बनाती रहूँगी, बताती रहूँगी आप लोगों को कैसे आप अपने घर को सुंदर बना सकते हो। आ, मैं भी इसी तरीके से छोटी छोटी चीज़ें करके अपने घर को सुंदर बना रही हूँ, आप भी करिएगा। और ये देखिए मैं पूरा जैसे आ, कलर कर रही हूँ, इस तरीके से आप भी कर सकते हो। जो भी आपके पास वेस्ट मटेरियल है उससे आप कर सकते हो।
ये देखिए, ये बहुत अच्छा सा आ रहा है इसका कलर। और ये उभरा हुआ सा ही बहुत अच्छा लगता है। इसको आप पूरा फ्लैट कर दो और कलर करो तो फिर वो लुक नहीं आता है। आप भी इस तरीके से ही करिएगा। और इसको cement को सूखने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, तो डायरेक्ट उसको धूप में मत सुखाइएगा। डायरेक्ट धूप में सुखाने से जो है आपका फाउंटेन बेकार हो सकता है। जो भी cement है वो चटक जाती है। ये देखिए इसका फाइनल लुक आप देखिए इस तरीके से कलर करने के बाद। और मैंने टेस्टिंग भी कर ली है इसको, आ, पानी थोड़ा सा वो चला के, टुल्लू पंप मैंने लगाया हुआ है, जो मैंने होल किया था ऊपर उसमें से पाइप जाएगा और नीचे टब में जो है टुल्लू पंप रखेंगे। इसमें मैंने टब में पानी भरा था और पानी भर के फिर और इस टब को मैं साफ़ कर लूँगी अभी, इसके बाद मैं फिक्स कर लूँगी, जहाँ जिस कॉर्नर में रखना है उसमें फिक्स कर लूँगी। ये देखिए मैंने फिक्स कर लिया है। आ, मुझे इंडोर चाहिए था तो मैंने अपने रूम में जो है आ, एक डाइनिंग एरिया में मैंने कॉर्नर का बना रखा है और उस जगह पे मैंने इसको टब को रख दिया, उसमें पानी भर दिया और मेरे पास ये कुछ फ्लावर्स थे जो कि मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसको पूरी अच्छी तरीके से मैंने डेकोरेट किया हुआ है। मेरे पास जो भी चीज़ें थी मैंने सब रख ली हैं यहाँ पे। जैसे टर्टल है, ये मेरे पास रखा हुआ था, इसको भी मैंने रख लिया। जिस तरीके से आपके पास जो भी चीज़ें हो, आप जिस तरीके से डेकोरेट करना चाहें उसको आप डेकोरेट कर लें। और इसमें टुल्लू पंप लगाया इसलिए क्योंकि ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का है तो इसमें टुल्लू पंप ही काम करेगा। आ, आप जो एक्वेरियम वाला पाइप होता है वो छोटे जो आपके टेबल फाउंटेन होते हैं उन पे आप यूज़ करेंगे तो सही रहेगा। ये मेरे पास एक बॉटल में मनी प्लांट लगा हुआ था, इसको मैंने ऐड कर दिया थोड़ा ग्रीनरी लाने के लिए। ये देखिए ये ग्रीन थोड़ा सा लग रहा है और मेरे पास में कुछ स्टोन्स थे वो मैंने डाल दिए हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने डेकोरेट किया है। और अभी मैं दिखाती हूँ आपको फाइनल लुक कि कितना अच्छा लग रहा है। अभी ये जो भी मेरे पास में आर्टिफिशियल फ्लावर्स थे उनको मैंने ऐड किया हुआ है। ये देखिए मैंने इस तरीके से लगा रखे हैं सब और बहुत सुंदर लगने लगा। धीरे धीरे करके मेरे पास में कुछ बर्ड्स थी वो मैंने रख दी, उनको भी मैंने मतलब थोड़ा सा ऊपर जो पोर्शन था जहाँ पे डब्बा लगाया था उसमें मैंने लगा दिया है और कुछ हैंग भी कर दिए हैं। मेरे पास ये छोटे छोटे से फ्लावर्स थे इनको मैंने लगा दिया है। अभी मैं दिखाती हूँ किस तरीके से मैंने बर्ड्स को हैंग किया हुआ है। ये देखिए पानी ऐसे मतलब निकल के पूरा वो आएगा इसमें नीचे से, तो बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए बहुत प्यारा लग रहा है और मेरी पूरा कॉर्नर ही मेरा चेंज हो गया है फाउंटेन लगाने से। बहुत सुंदर लुक आता है और शाम के टाइम में तो बहुत ही अच्छा लगता है। मेरे पास कुछ लाइट्स पड़ी हुई थी वो भी मैंने ऐड कर दी हैं इसमें। आ, ये देखिए ये लोटस, ये छोटे छोटे से फ्लावर्स थे इनको भी मैंने कर दिया है, इसमें लगा दिया है। और ये देखिए फाइनल लुक मेरा इसका कितना सुंदर लग रहा है।
ये देखिए, ये मेरे बर्ड्स जो है लटकी हुई हैं, इसमें मेरे पास बर्ड्स थी वो भी मैंने लगा दी हैं। पहले मैंने बुद्धा जी की मूर्ति लगाई थी, फिर यहाँ पे मैंने गणेश जी रख दिए हैं। और मेरे पास कुछ टॉयज़ थे, ये मैंने रख दिए हैं, लॉयन है मेरा, और ये भी, ये देखिए बर्ड्स जो है फाउंटेन का मज़ा ले रही हैं। और आप लोग भी इंजॉय करिए और ऐसे ही खूब अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते रहिए, सीखते रहिए और इन्जॉय करते रहिए। ये देखिए यहाँ भी बर्ड्स बैठी हुई हैं और एक मेरे पास छोटा सा हाउस है, वो भी मैंने ऊपर लगा रखा है। हाँ, यहाँ पे ये देखिए छोटा सा हाउस भी है ऊपर। और ये बर्ड्स हैं और ये नीचे भी बर्ड्स हैं। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं। और आप लोग भी ऐसे बनाते रहिए और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। छोटा ही आप बनाइए, कोई ज़रूरी नहीं बड़ा बनाए। आप तीन स्टेप का, दो स्टेप का भी बना सकती है। देखिए रैबिट, टर्टल सब बैठ के एंजॉय कर रहे हैं मेरे गार्डन में। मेरा कॉर्नर बहुत खूबसूरत लगने लगा है। ये देखिए लॉयन बैठा हुआ है, ये भी फाउंटेन का मज़ा ले रहे हैं। हाँ, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। मेरा पूरा कॉर्नर ही चेंज हो गया इसकी वजह से। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मुझे बर्ड्स बहुत प्यारी लग रही हैं। ये देखिए ऐसे पानी, ये पाइप मैंने अंदर डाल रखा है इसमें, वहाँ से पानी एक में आ रहा है, फिर दूसरे में, फिर तीसरे में, फिर चौथे में, ऐसे करके ये देखिए स्टोन मैंने डाल रखे हैं इस पर। मेरे पास छोटे-छोटे स्टोन थे और कुछ ला के स्टोन्स अभी डालूँगी, लेकिन अभी मेरे पास जो थे मैं उनको मैंने यूज़ किया हुआ है। और स्टोन डाल दूँगी तो बहुत सुंदर लगेगा। और नीचे भी उसमें टब में भी डाल सकते हैं स्टोन्स वगैरह। जिस तरीके से आप लोग डेकोरेट करना चाहें वैसे आप कर सकते हो। मैंने कुछ आ, अभी ये बनाए हुए थे पॉट छोटे-छोटे से, आ, इसका भी DIY मैंने डाला हुआ है और उसको भी मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। ये देखिए छोटा सा जो पॉट रखा हुआ है रेड कलर का, उसमें लेस लगा के बनाया था मैंने, बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए ये बर्ड्स बहुत प्यारा लग रहा है। आप लोग भी ऐसे बनाइए, आप बहुत खूबसूरत लगेगा, आपका घर का पूरा लुक चेंज हो जाएगा। ये देखिए ऐसे ये पाँच छः हज़ार का मिलता है और आप लोग भी ऐसे बनाइए, एंजॉय करिए।